गुड मॉर्निंग, कैसे हो? ठीक है, जबरदस्त है, है ना? किसका डायलॉग है ये? अंकित का। मस्त है। ये देखो, ये regulation of gene expression बताएंगे, तो इसमें मेन जो एनसीईआरटी में दिया हुआ है तो ज़्यादा डिटेल में पढ़ोगे लैक ऑपरेन के बारे में, लेकिन सबसे पहले जानो कि ये regulation of gene expression होता क्या है। ये देखो, उससे पहले शुरू करने से पहले दो तीन सवाल है, देखो कौन जवाब पहले देता है कि क्या कहता है। देखो, do each of his cell have the same genes, कौन जवाब देगा? पहला जवाब किसका आया? हाँ, मोनालिसा, वेरी गुड। देख लो क्या होता है, आपके बॉडी में ट्रिलियंस ऑफ सेल होता है, हर सेल में जीन क्या होगा, सेम होता है। ऐसा नहीं किसी दूसरे एक सेल में दूसरा जीन होगा, तीसरे में चौथा होगा, इस तरीके सब सेल में क्या होता है, एक ही तरह का जीन होता है तुम्हारा। दूसरा सवाल देखो क्या कहता है, do each of his cells express the same genes. क्या कहता है कि वो हर सेल का जो एक्सप्रेशन होता है वो सेम जीन एक्सप्रेस करता है? नहीं, इसका आंसर क्या होगा, नो। क्यों? अब जैसे एक एग्जाम्पल हम तुमको देते हैं, मान लो इस स्किन में जो सेल है, तो यहां पे भी जो इंसुलिन बनाता है, जो तुम्हारा ब्लड शुगर को कंट्रोल करता है, उसका जीन है। पेनक्रियाज में भी वही जीन है, तो पेनक्रियाज वहां ना इंसुलिन की जरूरत है, यहां इंसुलिन की जरूरत नहीं है, तो ये एक्सप्रेस नहीं करेगा, इसलिए आंसर क्या होगा, नो। दूसरा कहता है देखो, do cells express the same genes at the same time and at the same level, इसका भी आंसर क्या होगा। अब हर सेल का नीड अलग अलग होता है, सबकी समस्या अलग अलग होता है, तो उसका लेवल भी क्या होगा, अलग अलग होगा, टाइमिंग भी क्या होगा, अलग अलग होगा। समझ में आई मेरी बात? अब देखो ये कंट्रोल ऑफ जीन एक्सप्रेशन देखो क्या कहता है, देख लो यहां पर, each cell in the organism contain all the genetic material for the growth development of an organism. Her cell में जो जीन होता है, तुम्हारा जेनेटिक मटेरियल होता है, उसका मेन काम क्या होता है, हर सेल का ग्रोथ डेवलपमेंट होता है। लेकिन उसमें जो जीन होता है, देखो कहता है some of these genes will be needed to be expressed all the time. कुछ जीन जो होता है वो चौबीस our work करता है। चौबीस our work का मतलब क्या कि बर्थ से लेके डेथ तक, तो वैसे जीन को कहा जाता है हाउस कीपिंग जीन कहा जाता है।
और हाउस कीपिंग जीन कौन होगा, देखो क्या कहता है, these are the genes that are involved in a vital biochemical process such as respiration। अब देख लो, रिस्पायरेशन तो कंटिन्यू होता है जब तक आपका डेथ नहीं होता है। अब पढ़े हो रिस्पायरेशन में ग्लाइकोलिसिस, क्रेब्स साइकिल, उसमें हर स्टेप में क्या होता है, एक पर्टिकुलर एंजाइम नीडेड होता है, और वो एंजाइम कहां से बनेगा, वो जीन से बनेगा। तो अगर वो जीन अगर एक्सप्रेस नहीं करेगा, वो स्विच ऑफ मोड में होगा, तो क्या होगा, एंजाइम तब तो रिस्पायरेशन ही नहीं होगा। तो वो जीन हमेशा तुम्हारा एक्टिव रहता है, उसी को कहा जाता है हाउस कीपिंग जीन्स कहा जाता है। अब देखो, other genes are not expressed all the time, उसको कहा जाता है रेगुलेटेड जीन्स। अब वो जीन जो होता है क्या होता है, या तो वो स्विच ऑफ मोड में होगा या तो स्विच ऑन मोड में होता है। कुछ जीन ऐसा होता है जिसकी जरूरत नहीं रहता है, तो वो जब जरूरत नहीं रहेगा तो स्विच ऑफ मोड में रहेगा, वो जब जरूरत होता है तभी वो स्विच ऑन होता है। तो वैसे जीन को कहा जाता है रेगुलेटेड जीन। तो इसी के बारे में तुमको पढ़ना है। मेरी बात समझ में आया? जिसे देख लो क्या होता है, आप घर में आओ, घर में देखो तो कौन है housekeeping member of the house, आपकी मदर। ट्वेंटी फोर आवर आपके लिए अवेलेबल है। रात में अगर किसी मेंबर को कोई प्रॉब्लम होता है, कोई नहीं उठता है, लेडीज उठती है, आपकी मदर उठ के जाएगी सेवा करेगी। लेकिन उसी घर में देखो कोई बुजुर्ग है तो तो क्या होता है, इनएक्टिव स्टेज में खाता है, सोया रहता है। जरूरत कब पड़ती है, जब घर में कोई बड़ा काम होता है, बड़ा डिसीजन लेना पड़ता है, तब उस ओल्ड पर्सन को एक्टिवेट किया जाता है। तो वो रेगुलेटेड होता है, कैसे एक्टिवेट होगा, तो वैसे जीन को कहा जाता है रेगुलेटेड जीन। अब देखो regulation of gene expression जो होता है तुम्हारा यूकैरियोट्स में हर लेवल पे होता है। देखो transcriptional control, R N A processing control, R N A transport control, translation control. कहने का मतलब क्या हुआ, अब जैसे ट्रांसक्रिप्शन आप पढ़े हो, ट्रांसक्रिप्शन में क्या होता है, एच एन आर एन ए बनता है, वो इमेच्योर होता है, उसकी प्रोसेसिंग होता है, स्प्लाइसिंग होता है, टेलिंग होता है, कैपिंग होता है, वहां भी जीन रेगुलेट होता है, जीन। उसके बाद देखो R N A processing, R R N A बनता है, टी आर एन ए, तो उसके लिए भी जीन होता है तुम्हारा। फिर वो ट्रांसपोर्ट, कोई जरूरी नहीं है कि मान लो न्यूक्लियस में वो आर आर एन ए बन गया, टी आर एन ए बन गया, मैसेंजर आर एन ए बन गया, तो वो प्रोटीन सिंथेसिस हुआ, उसके लिए भी जीन होता है। कब वो साइटोप्लाज्म में जाएगा, एक सिग्नल जाता है न्यूक्लियस को, तब उस न्यूक्लियस के न्यूक्लियर पोर से वो मैसेंजर आर N A, T R N A और आर आर एन ए साइटोप्लाज्म में आता है। Then translation process आपका स्टार्ट होता है। उसी तरीके से ट्रांसलेशन में भी देखोगे जीन के द्वारा कंट्रोल होता है, हर लेवल पे जीन के द्वारा कंट्रोल होता है आपका। अभी देख पढ़े हो ट्रांसलेशन, हमने बताया है कि एक जीन का सीक्वेंस होता है जो कंट्रोल करता है, या तो इनिशिएट करवाता है, इनिशिएट फैक्टर होता है। टर्मिनेशन में देखोगे रिलीज फैक्टर आता है, तो वो रिलीज फैक्टर कहां से आएगा, एक पर्टिकुलर जीन होता है जो रेगुलेट उसको करता है। लेकिन अगर आप प्रोकैरियोट्स में जाओगे तो प्रोकैरियोट्स में एक ही बार होता है, ट्रांसक्रिप्शनल लेवल पे ही होता है gene regulation. Regulation of gene expression जो है एक ही बार होगा ट्रांसक्रिप्शन, क्योंकि आप पढ़े हो प्रोकैरियोट्स में क्या होता है, न्यूक्लियस तो होता नहीं है, तो ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन क्या होता है साथ साथ एक ही कंपार्टमेंट में होता है, तो वहां पर एक ही लेवल होता है। अब रेगुलेशन ऑफ जीन में जब आओगे तो देख लो ये टू टाइप्स होता है तुम्हारा, पॉजिटिव रेगुलेशन और नेगेटिव रेगुलेशन। पॉजिटिव का मतलब क्या हो गया कि वो पर्टिकुलर जीन तुम्हारा स्विच ऑन मोड में है, और नेगेटिव का मतलब क्या हो गया कि वो पर्टिकुलर जीन जो है जिसको एक्सप्रेस करना है वो स्विच ऑफ मोड में है। तो इसके आगे पढ़ोगे डिटेल में लैक ऑपरेन के बारे में, जो जो एनसीईआरटी में दिए हुआ है। क्या पढ़ोगे, ये लैक ऑपरेन। ये ऑपरेन क्या होता है, ग्रुप ऑफ the gene होता है जो which regulate the gene expression. तो उसको बताएंगे अलग से, क्योंकि आपके एनसीईआरटी में लैक ऑपरेन को जरा डिटेल में दिए हुआ है। तो ये हमको थोड़ा सा ये बताना था कि मैंने रेगुलेशन ऑफ जीन एक्सप्रेशन का मतलब क्या होता है, समझ में आया? तो अगर समझ गए, वीडियो अगर अच्छा लगा तो इसको लाइक करो, सब्सक्राइब करो, सब्सक्रिप्शन ज़्यादा करो रे भाई, सब्सक्रिप्शन कम आ रहा है, और थोड़ा मित्रों के बीच में शेयर कीजिए।